प्रिय छात्रों नमस्कार, ncert गणित कक्षा 10वीं में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 8.3 के प्रश्न संख्या 6 को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 6 है, यदि ए, बी और सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण हो तो दिखाइए कि साइन बी प्लस सी बटा दो बराबर कॉस ए बटा दो। तो आइए जो दिया हुआ है उसे लिख लेते हैं। क्या दिया है? साइन बी प्लस सी बटा दो बराबर कॉस ए बटा दो। अब सवाल कह रहा है कि ए, बी और सी त्रिभुज के अंतःकोण है, तो आइए त्रिभुज के अंतःकोण को समझ लेते हैं। ये त्रिभुज है, इसमें अगर मान लेते हैं कि ए इधर है, बी इधर है और सी यहाँ है, तो इसके अंतः जो है यानी अंदर में का जो कोण होता है उसी को हम क्या कहते हैं, अंतःकोण कहते हैं। तो इस कोण को, इस कोण को और इस कोण को जब तीनों कोण को जब हम जोड़ते हैं तो इसका जो मान होता है वह होता है 180 डिग्री। तो लिखेंगे, चूँकि हम जानते हैं त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग 180 डिग्री होता है। अब हमें क्या करना है कि त्रिभुज में तीन कोण हैं जिसका नाम ए, बी और सी है, तो हम लिखेंगे ए प्लस बी प्लस सी बराबर 180 डिग्री। अब यहाँ बीच में इक्वेशन है यानी बराबर का चिन्ह है, इसका मतलब ये है कि यह एक प्रकार का समीकरण है और समीकरण के दोनों पक्षों में हम एक जैसा संख्या जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं, गुना कर सकते हैं और भाग कर सकते हैं। तब हम यहाँ क्या करते हैं कि नीचे हमें 2 लाना है, इसलिए हम क्या करेंगे, 2 से दोनों पक्ष में क्या करेंगे, भाग दे देंगे, इस पक्ष में भी है और इस पक्ष में भी। तो जब भाग देंगे तो ये कितना आ जाएगा, तो ये 90 से कट जाएगा तो कितना आ जाएगा, 90 डिग्री, और इधर आ जाएगा A plus B plus C बटा दो। अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ए बटा दो प्लस बी बटा दो प्लस सी बटा दो, क्योंकि नीचे 2 है इसका मतलब है कि सबके नीचे 2 है, बराबर कितना है 90 डिग्री अब क्या करेंगे कि बी बटा दो प्लस सी बटा दो बराबर नब्बे डिग्री को पहले लिख लेंगे और ए बटा दो को इस तरफ लेके आएंगे तो किस में लिखेंगे, माइनस में लिखेंगे ए बटा दो। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, दो दो का एलसीएम लेंगे तो दो, दो में दो से भाग देंगे तो एक, तो ये हो जाएगा बी प्लस दो में दो से भाग देंगे तो एक, सी में गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा सी, इतना आ जाएगा बराबर ये हो जाएगा मेरा नब्बे माइनस ए बटा दो। अब क्या करना है कि दोनों पक्षों में साइन से गुना कर देंगे, लिखेंगे दोनों पक्षों में साइन से गुना करने पर, जब दोनों पक्षों में साइन से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा इधर भी साइन और इधर भी साइन हो जाएगा। तो इधर है मेरे पास साइन बी प्लस सी बटा दो और इधर क्या है साइन नब्बे डिग्री माइनस ए बटा दो, तो इसको हम कॉस के पद में लिख लेंगे तो क्या हो जाएगा कॉस और थीटा का मान है ए बटा दो, तो ए हो जाएगा ए बटा दो। यही हमें सिद्ध करना था, तो लिख सकते हैं प्रूव्ड, मतलब सिद्ध हो गया। अब इसके बाद प्रश्न संख्या सात है जो कि बहुत छोटा सा प्रश्न है, आइए इसी वीडियो में हम उसे भी सॉल्व कर लेते हैं। प्रश्न संख्या सात है साइन सड़सठ डिग्री प्लस कॉस पचहत्तर डिग्री को जीरो डिग्री और पैंतालीस डिग्री के बीच के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त कीजिए। तो आइए जो दिया हुआ है उसे लिख लेते हैं। दिया है साइन सड़सठ डिग्री प्लस कॉस पचहत्तर डिग्री, तो हमें क्या करना है कि साइन सड़सठ डिग्री को कॉस के पद में तोड़ना है और कॉस पचहत्तर डिग्री को साइन के पद में तोड़ना है। तब हम इसे क्या करेंगे, लिखेंगे साइन नब्बे डिग्री माइनस क्या घटाएंगे कि सड़सठ डिग्री आ जाए, तो नब्बे डिग्री में से हम घटाएंगे तेईस डिग्री, तो क्या आ जाएगा सड़सठ डिग्री आ जाएगा। प्लस है तो प्लस का चिन्ह देंगे। अब लिखेंगे कॉस नब्बे डिग्री और क्या घटाएंगे कि पचहत्तर डिग्री आ जाए, तो इसमें घटाएंगे हम पंद्रह डिग्री, तो कितना आ जाएगा पचहत्तर डिग्री आ जाएगा। तो ये हो जाएगा मेरा कॉस और थीटा का मान कितना है, तेईस डिग्री है, तो ये हो जाएगा तेईस डिग्री, प्लस है तो प्लस देंगे। कॉस को साइन के पद में लिखना है तो क्या हो जाएगा, ये साइन और थीटा का मान है आपका पंद्रह डिग्री, तो ये हो जाएगा पंद्रह डिग्री। तो सवाल कह रहा था जीरो डिग्री और पैंतालीस डिग्री के बीच का होना चाहिए, तो तेईस डिग्री भी जीरो डिग्री और पैंतालीस डिग्री के बीच का है और पंद्रह डिग्री भी जीरो डिग्री और पैंतालीस डिग्री के बीच का है, तो यही मेरा क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।